अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम एसएसटी पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसका कंटेंट ओपन कर लेते हैं और देखते हैं आपके कंटेंट में पीए फर्स्ट का सिलेबस क्या है। तो पीए फर्स्ट में आपके इसमें हिस्ट्री में दो चैप्टर आ रहे हैं, तीन थे, ठीक है। इसमें हमने ये दो कर दिया है, एक चैप्टर हमने पीए फर्स्ट में से हटा दिया है, ठीक है। इसमें दो चैप्टर हैं आपके, ये फर्स्ट एंड सेकंड। ज्योग्राफी में आपका एक ही चैप्टर है रिसोर्सेज, जो कि हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। हिस्ट्री में दो हैं जिसमें से एक हम कंप्लीट कर चुके हैं। Civics में हमारे दो हैं जिसमें से हम एक कंप्लीट कर चुके हैं और आज हम एक दूसरा सेकंड कंप्लीट करेंगे, ठीक है। Secularism chapter number two, one hundred fifty two page number. Now open one hundred fifty two page number, page number one hundred fifty two. Secularism, what is secularism? Secularism हम पीछे पढ़ा है हमने, सेकुलरिज्म किसे कहते हैं पीछे चैप्टर में हमने पढ़ा है, अब उसी को हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। चैप्टर नंबर टू सेकुलरिज्म, यहाँ पर क्या लिखेंगे हम, टॉप पर लिखेंगे Part 2, ओके। और यहाँ पर उस दिन की डेट मेंशन करिए जिस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड हो जाएगी, उस दिन की यहाँ पर डेट मेंशन करनी है आपको, यहाँ पर Part 2 लिखना है। सेकुलरिज्म, सेकुलरिज्म क्या होता है, let's read, okay. Rajkumar Sabharwal has, Raj, Rajkumar Sabharwal has recently return after spending about five years in Australia. ये राजकुमार सभरवाल हैं कोई, वो क्या है, <clears throat> पाँच साल बाद ऑस्ट्रेलिया से रिटर्न होके आए, वापस आए हैं। Although he was earning a handsome salary there, यहाँ तक कि उन्हें अच्छी खासी वहाँ पर सैलरी मिल रही है, अच्छी खासी तनख्वाह है उनकी, उसके बाद भी वो वापस आए हैं। Yet he want to start a fresh in India, और वो इंडिया में एक फ्रेश नया अपना काम स्टार्ट करना चाहते हैं और वहाँ पर छोड़ के आ गए हैं। क्यों? Mister Sabharwal says that life was very difficult in Australia. वो बताते हैं कि लाइफ जो है ऑस्ट्रेलिया में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ऑस्ट्रेलिया में लाइफ जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल है। He was not permitted to express his religious sentiments in public. इन्हें ये कह रहे हैं कि इन्हें इजाज़त नहीं थी इसकी कि ये अपने मज़हब के जो सेंटिमेंट्स हैं, अपने जो मज़हब के तौर तरीके हैं, ये पब्लिक में इसे एक्सप्रेस नहीं कर सकते थे, उसे अपने जो रिलीजियस बिलीफ हैं उसे फॉलो नहीं कर सकते, मतलब पब्लिक में उसे जाहिर नहीं कर सकते थे। There was no right to free expression and speech too, और वहाँ पर ना ही कोई राइट है, ना ही कोई हक है कि वो फ्रीली एक्सप्रेस कर पाएँ अपनी कोई चीज़ या स्पीच कर पाएँ, मतलब बोल पाएँ। This situation is called discrimination, और इसी सिचुएशन को कहते हैं हम डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव। In such a condition the person who is discriminated takes wrong steps, और इन इस कंडीशन में क्या होता है, जो आदमी डिस्क्रिमिनेट हो रहा है, जिसके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, वो गलत कदम उठा लेता है और स्टार्ट फाइटिंग फॉर जस्टिस, और वो जस्टिस के लिए, न्याय के लिए लड़ना शुरू कर देता है। With the other discriminations the India constitution has adopted secularism and India became a secular state. और डिस्क्रिमिनेशन को, डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म करने के लिए जो इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन है उसने क्या किया है, has adopted secularism and India become a secular state. उसने सेकुलरिज्म को एडॉप्ट किया, मतलब अपनाया और सेकुलर कंट्री बन गया। इंडिया क्या बन गया, एक सेकुलर स्टेट बन गया। ठीक है, क्यों इंडिया ने सेकुलरिज्म अपनाया? सेकुलरिज्म में ये है कि हर इंसान अपना जो चाहे जैसा चाहे वो मज़हब फॉलो कर सकता है, उस पर कोई रोक टोक नहीं होगी। सेकुलरिज्म ये कहता है और इंडिया ने यही फॉलो किया। ठीक है, secularism. The India constitution allows individual the freedom to observe their religious belief and practice as they interpret these. मतलब इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन ये अलाउ करती है, इस चीज़ की इजाज़त देती है हर एक को, इंडिविजुअल मतलब हर एक को, the freedom to observe their religious belief and practice as they interpret these. किस चीज़ की आज़ादी देती है इंडिया, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो हर एक इंसान को किस चीज़ की आज़ादी देती है, वो इस चीज़ की आज़ादी देती है कि अपने रिलीजियस बिलीफ को, जो तुम्हारा मजहबी भरोसा है, मतलब जिस मज़हब में तुम बिलीफ भरोसा करते हो उस पर तुम अपनी प्रैक्टिस, जिस जो भी तुम प्रैक्टिस करते हो, अगर तुम मुस्लिम हो तो मुस्लिम, अ, इस्लाम प्रैक्टिस करते हो, ठीक हो, अगर तुम हिंदूज़ हो तो तुम जो है हिंदू हो तो हिंदू म-, अ, रिलीजन को प्रैक्टिस करोगे, उसके अंदर की जो भी चीज़ें हैं, ठीक है। एज दे इंटरप्रेट दीज, तो जिस जो आदमी जैसा मज़हब चाहे, जो चीज़ करना चाहे अपने मज़हब के रिलीजियस बिलीफ के हिसाब से वो प्रैक्टिस कर सकता है। ये हमारा सेकुलरिज्म कहता है। In keeping with this idea of religions freedom for all, In keeping with this idea of religious freedom for all, India adopted the strategy of separating religion and state. और इस आइडिया को, इस रिलीजियस फ्रीडम के आइडिया को लेकर इंडिया ने क्या अडॉप्ट किया, एक स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी अडॉप्ट की। किस चीज़ की, कि रिलीजन और स्टेट को सेपरेट ही रखना है, स्टेट और रिलीजन को इंटरमिक्स नहीं करना है, मतलब उसका आपस में कोई मेल नहीं है, रिलीजन और स्टेट को सेपरेट रखना है। Secularism refer to the separation of religion from the state. और सेकुलरिज्म का यही मतलब है कि रिलीजन को स्टेट से सेपरेट करके रखना। Secularism is neither a religion nor indifference to religion. मतलब जो सेकुलरिज्म है वो ना ही एक रिलीजन है, नॉर इनडिफरेंस टू रिलीजन, और ना ही वो रिलीजन से इनडिफरेंस है। मतलब मतलब जो सेकुलरिज्म है उसका मतलब ये है कि हर मज़हब को जैसा वो इंसान, जो भी आदमी है, जो भी इंसान है या जो भी रिलीजियस ग्रुप है, वो जो मज़हब चाहता है वो उस मज़हब को फॉलो कर सकता है, उसमें कोई रोक टोक नहीं होगी। ऐसा नहीं होगा कि अगर ये स्टेट है तो इस स्टेट में सिर्फ हिंदू होंगे, ये इस स्टेट है तो ये स्टेट में खाली मुस्लिम रहेंगे, ठीक है। तो स्टेट से सेकुलरिज्म जो है, जो रिलीजन है वो बहुत ही सेपरेट है, मतलब उसका कोई मिक्स, मिक्सचर नहीं है या उसे मिक्स नहीं किया गया या उसका कोई उससे मेल नहीं है, सेपरेट है, अलग है। But equal respect for all the religions, इसमें क्या है, सारे रिलीजन को बराबर इज्जत दी जाती है सेकुलरिज्म में। Not mere tolerance but positive respects. और इसमें क्या है, not mere tolerance, mere tolerance मतलब हद, किसी को जो है किसी एक कोई ऐसे नहीं कि हद कर दी बिल्कुल ही, मतलब कि किसी एक, एक की जो है कुछ हद लगा दी, बाउंड्रीज लगा दी, ठीक है। बट पॉजिटिव रिस्पेक्ट मतलब किस चीज़ में, इक्वल रिस्पेक्ट मतलब हर किसी को बराबर इज्जत दी जाएगी, और पॉजिटिव रिस्पेक्ट मतलब पॉजिटिव रिस्पेक्ट होगी, कोई नेगेटिव रिस्पेक्ट नहीं होगी कि किसी के साथ बुरा सलूक किया जाए, ठीक है। Without it there is no future for the nation. और इंदिरा गांधी ने क्या कहा है, without secularism there is no future for the nation. ये इंदिरा गांधी का क्या है, थॉट है। इंपॉर्टेंस ऑफ सेकुलरिज्म, सेकुलरिज्म का इंपॉर्टेंस क्या है? Secularism facilitates the smooth functioning of democracy. Secularism क्या कहता है, फैसिलिटेट करता है, क्या फैसिलिटी देता है सेकुलरिज्म जो है हमारी smooth functioning of democracy, democracy के स्मूथ फंक्शनिंग में कि डेमोक्रेसी स्मूथली चलती रहे उसमें हमें हेल्प करता है, फैसिलिटेट करता है कौन, secularism. Democracy involves creating consensus, consensus on most issues. और डेमोक्रेसी क्या करती है, किस चीज़ में इन्वॉल्व है, कंसेंसस को बनाने में अलग-अलग इश्यूज पर क्रिएट करती है, इन्वॉल्व है मतलब जुड़ी हुई है, डेमोक्रेसी जो है वो जुड़ी हुई है। कंसेंसस मतलब मेल, आपस में मतलब मेल करना, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट इश्यूज पर क्या करना, मेल मिलाव करना, ठीक है। उसमें मिलाव बना करने के लिए डेमोक्रेसी जो है इन्वॉल्व है, जुड़ी हुई है। It is also about protecting the basic right of every citizen. और सेकुलरिज्म का मतलब ये भी है कि हर बेसिक राइट को, हर एवरी सिटीज़न के बेसिक राइट को प्रो-, प्रोटेक्ट करके रखना, बचा कर रखना। मतलब ऐसा नहीं किसी के बेसिक राइट्स को हमने एक्सप्लॉइट्स कर दिए और किसी को बेसिक राइट बहुत ज़्यादा राइट्स दिए हुए हैं, किसी को बहुत ज़्यादा हक दिए हैं, किसी को हक दिए ही नहीं है, उनके कोई हक ही नहीं है, ठीक है, ऐसा नहीं है इसमें।
Secularism help in attaining these objectives of democracy. <clears throat> और यहाँ पर कुछ ऑब्जेक्टिव्स दिए हैं आपको डेमोक्रेसी के, इन सबको अटेन करती है सेकुलरिज्म, मदद करती है आपको कि इन सब ऑब्जेक्ट्स को अटेन कर पाएँ। कौन कौन सा है? पहला क्या है सेकुलरिज्म में, क्या आता है पहला? Protecting against tyranny of majority. Tyranny क्या होता है? जुल्म। जो मेजोरिटी है, जो मेजर ग्रुप है, उसके जुल्म सितम को रोकने के लिए, ठीक है, उनके खिलाफ प्रोटेक्शन लगाने के लिए। किसके लिए? जो माइनॉरिटी ग्रुप हैं, जो गरीब लोग हैं, जो नीची लोग हैं, नीचे जात के लोग हैं, जो काले हैं, क्योंकि काले गोरे का भी बहुत डिफरेंस होता था पहले, ठीक है, मतलब रेस, कलर, कास्ट, कैसे भी किसी भी बेस पर अगर कोई माइनॉरिटी है उस पर जो है जुल्म कर रहा है कोई मेजोरिटी, तो उसे, उसे प्रोटेक्ट करने के लिए ये है पहले हमारा। इसमें क्या है, in the modern world most countries are multi religious and multi cultural. आज के मॉडर्न ज़माने में बहुत सारी कंट्रीज़ जो हैं वो मल्टी रिलीजियस है और मल्टी कल्चरल है, मतलब अलग-अलग कल्चरल, कल्चर के लोग हैं, अलग-अलग मज़हब के मानने वाले हैं, डिफरेंट डिफरेंट कल्चर फॉलो करने वाले लोग हैं। ऐसा नहीं है कि कोई कंट्री एक ऐसी हो सिर्फ वहाँ पर मुस्लिम हो या सिर्फ वहाँ पर हिंदू हो या सिर्फ वहाँ पर क्रिश्चियन हो या वहाँ पर कोई जैन हो या बुद्धिस्ट हो, ऐसा कोई नहीं है। आपका जितनी भी कंट्रीज़ हैं वहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट मल्टी रिलीजन्स और मल्टी कल्चरल लोग मिलते हैं। People of many religions live together, काफ़ी अलग-अलग रिलीजन्स के लोग एक साथ रहते हैं। A religious community which is in majority has greater chance of holding political power. जो रिलीजियस कम्युनिटी है वो रिलीजियस कम्युनिटी, वो म-, वो रिलीजन ग्रुप, वो मज़हब वाला ग्रुप जो कि मेजोरिटी में है, यानी उसके ज़्यादा लोग हैं, उसकी ज़्यादा पब्लिक है, has greater chance of holding political power. उनके पास ज़्यादा चांस होता है कि वो पॉलिटिकल पावर को होल्ड कर पाएँ। क्यों? क्योंकि उनके पास मेजोरिटी है, यूनिटी है, तो वो अपने ही इंडिविजुअल को चूज़ करेंगे, <clears throat> ठीक है, तो उनके पास ज़्यादा चांसेस होती है कि वो पावर को होल्ड कर पाएँ, पॉलिटिकल पावर को। Then religious communities which are smaller in number, तब क्या होगा, जो कि स्मॉलर कम्युनिटीज़ हैं उनके मुकाबले जो ग्रेटर, अ, लार्जर कम्युनिटी है वो उनके पास ज़्यादा पावर है। क्यों? किस चीज़ की? कि वो पॉलिटिकल पावर को होल्ड कर पाएँ, ज़्यादा मेजोरिटी है। In such a case the religious majority may try to impose its view and ways on the minority communities. और इन केसों में क्या होता है, ऐसे तौर पर क्या होता है, जो रिलीजियस मेजोरिटी है, जो कि <clears throat> जो ज़्यादा, मतलब ये मान लीजिए एक जगह पर तीन चार मज़हब के लोग रहते हैं, अब एक मज़हब उसमें से एक मज़हब के लोग ज़्यादा हैं, तो वो लोग जब नेता चूज़ करेंगे तो अपने मज़हब को चूज़ करेंगे, या हो सकता है उनके पास पॉलिटिकल पावर आ जाए कि वो उनके पास मेजोरिटी है, उनमें से कोई जीत जाएगा, अगर हम माइनॉरिटी वाले हैं, हम लोग कम हैं, अगर वोट सब भी देंगे तब भी नहीं जीतेंगे, ये होता है ना। तो क्या होता है, हो सकता है वो अपनी चीज़ें हम पर थोपने लगे, मतलब जो माइनॉरिटी वाले हैं उन पर थोपने लगे जो कम है नंबर में। Majority may try to impose its views and ways of the minority communities to on the minorities communities. तो माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ पर वो अपने व्यूज़ और वेज को क्या करने लगते हैं, थोपने लगते हैं, इम्पोज करने लगते हैं। This may lead to conflict, conflict and hinder the progress of the state. और इससे क्या होता है, लीड टू कॉन्फ्लिक्ट। कॉन्फ्लिक्ट किसे कहते हैं, लड़ाई, दंगे फसाद, इन सबसे क्या होता है, and hinder the progress of state, और स्टेट के प्रोग्रेस को रोक देगा, तबाह कर देगा। ठीक है, प्रोग्रेस हमारी कम हो जाएगी और आपस में कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा, मतलब लड़ाइयाँ शुरू हो जाएंगी, दंगे फसाद होने लगेंगे, क्योंकि जो माइनॉरिटी लोग हैं वो अपने हक के लिए फिर आवाज़ उठाएंगे और मेजोरिटी के ख़िलाफ़ इधर उधर तबाही मचाएंगे। फिर क्या है, people from the minority religions may not be allowed to practice their religious belief. हो सकता है जो माइनॉरिटी रिलीजन के जो, जो माइनॉरिटी रिलीजन के लोग हैं वो कम हैं, तो हो सकता है उन्हें अलाउ ना किया जाए कि तुम अपने जो है रिलीजियस बिलीफ को, अपने जो मज़हब की चीज़ें उसे फॉलो करो। ठीक है, मतलब जैसे कि कोई कहे कि तुम चर्च नहीं जा सकते, तुम टेम्पल नहीं जा सकते, तुम कम हो, हम तुमसे ज़्यादा हैं, हम जो कहेंगे वो होगा। तो मेजोरिटी ग्रुप जो होता है वो माइनॉरिटी को हमेशा दबाना चाहता है, तो इसके लिए <clears throat> सेकुलरिज्म बनाया गया है। They may even be forcefully converted to the majority religion, और हो सकता है उन्हें फोर्सफुली मतलब ज़बरदस्ती, ज़बरदस्ती कहा जा रहा हो कि तुम मेजोरिटी रिलीजन में आ जाओ, इस वाले ये मज़हब फॉलो कर लो, अपना मज़हब छोड़ दो, ये सारी चीज़ें आ सकती हैं। Sometimes civil strife could lead to killing of people from the minority religion. और कुछ टाइम क्या होता है, नागरिक विवाद, नागरिक विवाद की वजह से, विवाद कहते हैं लड़ाई झगड़ा, जो आपस में लोगों के बीच में जो झगड़ा हो जाता है उसकी वजह से क्या होते हैं, जो माइनॉरिटी पीपल हैं, माइनॉरिटी रिलीजन वाले लोग हैं, उसमें से लोगों की डेथ भी हो जाती है, मारे, मारे जाते हैं। The majority domination of people belonging to minority religion would certainly be a violation of the fundamental right in a democratic society. और जो जो मेजोरिटी डोमिनेशन है, डोमिनेशन ऑफ द पीपल, जो मेजोरिटी के डोमिनेंट है, मतलब जो डोमिनेट कर रहे हैं लोगों में, उसमें belonging to the minority religion, किस पर, जो कि माइनॉरिटी रिलीजन पे बिलोंग कर रहे हैं उनसे, would certainly be a violation of the fundamental right in a democratic society. इसमें क्या है, उन लोगों का जो माइनॉरिटी लोग हैं उनके डेमोक्रे-, उनके जो डेमोक्रेटिक सोसाइटी में उनके साथ वायलेशन हो रहा है, उनके फंडामेंटल राइट का, राइट को फॉलो नहीं किया जा रहा है, उनके फंडामेंटल राइट्स नहीं दिए जा रहे हैं, उनके साथ भेदभाव होता है। ठीक है, इस ऐसे फिर भेदभाव होता है। तो इसे ख़त्म करने के लिए क्या हुआ, secularism help in preventing majority tyranny to a great extent. और जो सेकुलरिज्म है उसने बहुत ज़्यादा हेल्प की to, to preventing majority tyranny. Majority जो, जो ज़्यादा लोग हैं या जो भी मज़हब जिसका भी ज़्यादा ग्रुप है, वो मेजोरिटी जो ग्रुप है उसके जुल्म सितम से बचाने के लिए क्या हुआ, सेकुलरिज्म ने बहुत ज़्यादा हेल्प की है और बहुत ज़्यादा चेंजेस किए हैं। Freedom to interpret religious tenets. Religious tenet, tenet मतलब होता है जैसे कि Religious doctrine that is proclaim as true without proof. मतलब टेनेंट्स मतलब ये होता है अगर आपने के मज़हब ने जो कहा है तो वो कहा है। जैसे किसी का मज़हब, उसके मज़हब में कोई बात कही है तो वो इंसान उसे फॉलो करना चाहेगा। अब वो उसके लिए उसे सबूत नहीं देना पड़ेगा, वो बस कहेगा ये हमारा रिलीजियस बिलीफ है, हमारा मजहबी भरोसा है, ये हमारा यकीन है, तो उसे कोई रोकेगा नहीं कि इसका प्रूफ ला के दो, तुम ऐसे क्यों कर रहे हो, ठीक है, तुम नमाज़ पढ़ रहे हो तो ऐसे क्यों पढ़ रहे हो, तुम पूजा कर रहे हो तो ऐसे हाथ जोड़ के पूजा क्यों कर रहे हो, इसका हमें प्रूफ दो कि ऐसे ही होती है या ऐसे ही नमाज़ पढ़ी जाती है या तुम्हारे बिलीफ ये हैं, तुम ऐसा करते हो। तो इसके लिए क्या है, freedom to interpret religious tenet, जो तुम्हारे रिलीजियस डॉक्ट्राइन में जो कि लिखा हुआ है, प्रोक्लेम है, ट्रू एज ट्रू, जो कि जाहिर है, जो अनाउंस कर दिया गया है कि सही है, जो बिना प्रूफ के है, तुम उसे फॉलो कर सकते हो, ठीक है। मतलब सिंपली ये कहना चाह रहे हैं अपने मज़हब की जो बातें हैं वो बिना प्रूफ दिए किसी को कि ये सच्ची है ये सच्ची नहीं है, किसी को प्रूफ दिखाए बिना तुम उसे फॉलो कर सकते हो। Even in a particular region religion there can be various group and sub group. यहाँ तक कि अगर हम एक ही रिलीजन में बात करें तो उसमें भी अलग-अलग ग्रुप और छोटे-छोटे सब ग्रुप आ जाते हैं उसमें। द मेजोरिटी ग्रुप में, जो मेजोरिटी ग्रुप है, may want to impose its view on the minority group. तो क्या होता है, एक ही ग्रुप के अंदर अगर हम देखें तो मेजोरिटी ग्रुप जो होते हैं वो अपनी चीज़ें, अपने व्यूज़, अपनी सोच, अपनी समझ, अपनी थिंकिंग, सारी चीज़ें माइनॉरिटी पे थोपना चाहते हैं। मतलब वो चाहते हैं जैसा हम सोचते हैं वैसा ये भी करें, हम जैसा चाहते हैं वैसा ये करें, ठीक है। तो ये अपनी माइनॉरिटी के ऊपर थोपना चाहते हैं, इम्पोज करना चाहते हैं। Let us take an example of the Brahman Brahmin domination of lower caste. जैसे कि इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया ब्राह्मण डोमिनेशन। आपको पता होगा हिंदू सोसाइटी में जो ब्राह्मण्स होते हैं वो पहले वही लोग ऐसे थे जो कि एजुकेटेड थे, जो कि पढ़े लिखे होते थे और उन्हें जो है डोमिनेंट माना जाता था, ठीक है। उनके एक्स्ट्रा जो है वो टैक्स नहीं देते थे, उनकी इज्जत की जाती थी, अच्छा खाना, अच्छा पहनना, अच्छी जगह रहना, टेंपल में वो जा सकते हैं। और जो नीची कास्ट के लोग थे उन्हें जाने की इजाज़त नहीं थी, जो अनटचेबल थे उन्हें तो मस्जिद मंदिर में भी नहीं जाने दिया जाता था। तो ये हिंदूज कास्ट में था, ठीक है। Brahmin domination of lower caste Hindus, ये हिंदूज में आया था कब? Up to the nineteen century in India, उन्नीस सेंचुरी तक इंडिया के अंदर ये चलता रहा। This was an example of majority domination with a religion. और ये एक रिलीजन के हिसाब से एक ही मज़हब के अंदर ये क्या हो गया, डोमिनेशन हो गया, मेजोरिटी डोमिनेशन की एग्जाम्पल दे दी। एक ही मज़हब के अंदर बताओ ये सारी चीज़ें हो रही हैं। ऐसा भी नहीं है कि अलग-अलग दो अलग मज़हब के हों तो आपस में लड़ रहे हों या एक दूसरे को दबाना चाह रहे हों। ये एक ही मज़हब की बात आ गई, एक ही मज़हब के अंदर ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। Many lower caste were considered untouchables And were denied certain basics human right. और जो काफ़ी लोअर कास्ट के लोग थे उन्हें अनटचेबल कंसिडर किया गया कि अनटचेबल हैं, अछूत हैं, इन्हें छूना नहीं है, ये हमारी कोई चीज़ छू नहीं सकते, हमारे कुएँ से पानी नहीं पी सकते, हमारे बीच बैठ नहीं सकते, ये हमारे लायक नहीं है, गिरे हुए लोग हैं। मतलब ये समझ लिए उन्हें बिल्कुल समझा ही नहीं जाता था कुछ। And were denied certain basics human right, और जो बेसिक्स ह्यूमन राइट थे, जो इंसानों के वहाँ पर बाकी लोगों के हक हुआ करते थे, वो हक इन्हें नहीं दिया जाता था। Mahatma Gandhi, doctor B R Ambedkar, Ram और रामाबाई रानादे, रामाबाई रानादे और ज्योतिबा, ज्योतिबा Phule and many more worked very hard to remove caste inequalities. ये चार नाम दिए हैं आपको, और भी काफ़ी लोगों ने इनके साथ मिलकर और वैसे भी हमेशा से इसके खिलाफ आवाज़ उठाई और बहुत ज़्यादा मेहनत की, काम किया किस चीज़ पर कि ये जो कास्ट इनइक्वलिटीज़ है इसे ख़त्म कर दिया जाए। क्यों? क्योंकि इसके तौर पर आदमियों के, इंसानों के बीच में भेदभाव किया जा रहा है। ठीक है, किसी को जो है बहुत ऊंचा दर्जा दे दिया, किसी को बिल्कुल ही नहीं दिया। The untouchables were given the status of schedule caste. और क्या कह दिया गया, जो अनटचेबल्स थे उन्हें एस सीज में, आप भी देख, आपने सुना होगा, कहते हैं कोई आपका क्राइटेरिया है या मतलब ओ बी सी, जनरल या शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब। तो क्या जैसे आपने देखा होगा कभी कहीं एंट्रेंस होता है या स्कूल के एंट्रेंस लेवल के एम यू के या कहीं के भी एग्ज़ाम होते हैं तो वहाँ पर पूछते हैं आपका कोई कोटा है, जनरल कोटा या कोई कोटा है, तो उसमें कहते हैं ओ बी सी है या शेड्यूल कास्ट है, तो इन सबको क्राइटेरिया मिलता है। ठीक है, किस लिए क्राइटेरिया मिलता है इन्हें? And reservation in government job so that they could improve their lot. और इन्हें क्राइटेरिया मिलता है और ऐसा रिजर्वेशन दे दिया जाता है गवर्नमेंट जॉब्स में, इनके लिए कुछ सीटें फिक्स कर दी जाती हैं कि इतनी सीटें शेड्यूल ट्राइब की हैं, इतनी शेड्यूल कास्ट की हैं, मतलब बता दिया जाता है। क्यों? कि ये लोग जो पिछड़ी जाति के लोग हैं, जो गरीब कस्बे के लोग हैं, ये लोग जब जॉब करेंगे तो ये भी पैसा कमाएंगे और ये भी अपनी जाति को ऊपर उठा पाएंगे, और इससे फिर इन लोगों को लोग बाग नीचा नहीं समझेंगे और फिर इक्वलिटी इन्हें मिलेगी, मतलब इन्हें बराबर का हक मिलेगा बाकी लोगों की तरह। इसलिए इन्हें एस सीज में रिजर्व करके उन्हें गवर्नमेंट जॉब्स दी जाती हैं और बाकी इम्प्रूवमेंट किए जाते हैं। Another example of freedom to interpret religious tenet is to freedom to exit from a particular region, religion. और एक एग्जाम्पल और है फ्रीडम टू रिलीजियस टेनेट में, freedom to interpret religious tenet में एक एग्जाम्पल और है कि अगर कोई शख्स चाहता है कि वो अपना मज़हब छोड़ दे और दूसरा मज़हब अपना ले, या ना अपनाए, कोई भी ना मज़हब फॉलो करे। If a person is not satisfied with the religion he was born in, अगर कोई आदमी सेटिस्फाई नहीं है जिस रिलीजन में, जिस मज़हब में वो पैदा हुआ है उस मज़हब से, then he should have the freedom to embrace a new religion of his choice. तो उसके पास ये आज़ादी है कि वो दूसरा रिलीजन, दूसरा मज़हब अपने पसंद के हिसाब से एम्ब्रेस कर सकता है, हासिल कर सकता है, फॉलो कर सकता है। मतलब हो सक उसकी अगर मर्ज़ी है कि मैं अपना मज़हब छोड़ दूं, जिस मज़हब में मैं पैदा हुआ हूं, जिस घर में मैं पैदा हुआ हूं, उस घर के लोगों का मज़हब दूसरा जो मज़हब है उसे छोड़ना चाहता है तो वो ईज़िली छोड़ सकता है, उसके पास ये हक है।
Let us once again take the example of Doctor B R Ambedkar. एक एग्जाम्पल और देखते हैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर की। ये कौन थे? He belong to the Mahar community. ये एक महर कम्युनिटी से बिलोंग करते थे। And untouchable caste in Maharashtra. ये महाराष्ट्र में एक अनटचेबल कास्ट है, जात है महर, जिसमें जो है अनटचेबल मतलब नीची दर्जे के, नीची जात के लोग माने जाते थे ये। He had experience discrimination at the hands of the upper caste. और जो ऊँची जात के लोग थे उनके हाथों से इन्होंने डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा फॉलो किया है, मतलब डिस्क्रिमिनेशन उठाया है, इन, इनके साथ डिस्क्रिमिनेशन भेदभाव किया गया। किसके ज़रिए? जो अपर कास्ट के लोग थे वो लोग लोअर कास्ट के लोगों पर डिस्क्रिमिनेट करते, डिस्क्रिमिनेशन करते थे उनके साथ, मतलब भेदभाव। Was when he was a child, जब इन्होंने ये बचपन में छोटे थे तब इन्होंने ये सारी चीज़ें, मुश्किलें, ये सारी परेशानियाँ उठाई। During later years of his life, फिर कुछ साल बाद, अपने ज़िंदगी के कुछ साल बाद, he converted to Buddhism to escape the tyranny of the upper caste. ये मेहर कम्युनिटी छोड़कर, वो जात छोड़कर बुद्धिज्म बन गए। क्यों? कि ये जो इनकी ट्रेनिंग है अपर कास्ट की, जो इनके जुल्मों सितम हैं, उससे छुटकारा मिल जाए, उससे बच जाएं, स्केप हो सकें। तो बचने के लिए इन्होंने क्या किया, अपनी कास्ट को, अपनी जात को छोड़कर बुद्धिस्ट जात, बुद्धिज्म में कन्वर्ट हो गए। If the dominant group in a religions get access to the state power, it may lead to subjugation of the majority. और अगर जो डोमिनेंट पावर है, जो डोमिनेंट ग्रुप है, religious group in a religious gets access to state power, state power, अगर उसे स्टेट पावर मिल जाती है, अगर कोई डोमिनेंट ग्रुप है उसे ही स्टेट पावर मिल जाती है, उसे हुकूमत मिल जाती है, it may lead to subjugation of the minority group in the that religion. तो उस मज़हब में जो माइनॉरिटी ग्रुप है वो किसे लीड, जो ये स्टेट पावर जब उसके हाथ में आ गई मेजोरिटी ग्रुप के साथ, तो ये किसका लीड होगा, किस मतलब किस चीज़ को फोर्स करेगा, subjugation of the minority group in that religion. ठीक है, जैसे बी आर अंबेडकर थे, अब उनके साथ जो है बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन, उनके साथ बदसलूकी और बेइज्जती होती होगी बचपन में, तो उन्होंने सोचा कि ये सारी बेइज्जती से अच्छा है मैं भी बुद्धिस्ट बन जाता हूँ। तो वही कहना चाह रहे हैं, ऐसे ही लोग बाग क्या करते हैं, अपने मज़हब को चेंज कर देते हैं। तो ये नहीं है कि अपने मज़हब को किसी परेशानी से चेंज करना, अपने मज़हब को अपने मर्ज़ी से चेंज करना, उसकी एग्जाम्पल है freedom to interpret religious tenets की। ठीक है, If the dominant group in a religion, ये हो गया। The evil practice of the caste system in India is an example of domination and tyranny by the majority group. और ये जो इविल प्रैक्टिस है, ये जो बदतरीन जो आदतें हैं जो कास्ट सिस्टम की इंडिया के अंदर, किस चीज़ में जो मेजोरिटी ग्रुप है, डोमिनेशन ग्रुप है, वो माइनॉरिटी ग्रुप को क्या करती है, दबाती है, उन पर जुल्म सितम करती है। तो ये सारी चीज़ें इंडिया के सिस्टम पाई जाती हैं, एग्जाम्पल है ये। Secularism in India, Secularism is not an outside concept planted in India. ये कोई इनसाइड, ये कोई आउटसाइड वो नहीं है कॉन्सेप्ट, ये बाहर से आया हुआ कॉन्सेप्ट नहीं है जो इंडिया के अंदर भाई बाहर से आया हो। But has its domain related to India, बल्कि ये इंडिया में ही बनाया गया। सेकुलरिज्म जो है, ये सोच जो है सेकुलरिज्म, ये इंडिया के अंदर ही पैदा हुई, इसी के अंदर बनाया गया। Secularism enjoy a special status in India. जो सेकुलरिज्म है उसके अंदर स्पेशल स्टेटस मिलता है इंडिया के अंदर, है ना। As India is a vast country with various religions and communities, जैसे हमें पता है कि जो इंडिया है बहुत ज़्यादा बड़ी कंट्री है, अलग-अलग डिफरेंट रिलीजन और कम्युनिटी के यहाँ पर लोग हैं। So secularism maintains the coexistence of all the religions. तो सेकुलरिज्म की वजह से ही ये हमारा coexistence of different religion, अलग-अलग रिलीजन्स के को एग्जिस्टेंस को बचाता है, मेंटेन करके रखता है, ठीक है। मतलब कोई किसी को डिस्क्रिमिनेट नहीं करता इसके अंदर। According to the Indian constitution, India is a secular country in which one religion community does not dominate another nor the state enforces any particular religion. मतलब ये कहना चाह रहे हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से जो इंडिया है वो सेकुलर कंट्री है, जिसमें कोई भी एक रिलीजन कम्युनिटी है तो उसे जो है does not dominate another nor, वो जो है दूसरे, दूसरे किस पे, दूसरे रिलीजियस कम्युनिटी पे डोमिनेट नहीं करेगा, हुकूमत नहीं करेगा कि दबा कर रखे उसे, उस पे फोर्स करे, अत्याचार करे उसके साथ, nor the state enforce. Okay, ठीक है, तो यही कहना चाह रहे हैं according to the Indian constitution India is a secular country. Indian constitution के हिसाब से इंडिया जो है सेकुलर कंट्री है, in which one religious community does not dominate another nor the state enforce any particular religion. मतलब जो एक रिलीजियस कम्युनिटी है वो दूसरे कम्युनिटी पर डोमिनेट नहीं करेगी, उसे दबाएगी नहीं, उस पर फोर्स नहीं करेगी कि तुम मेरा ही मज़हब फॉलो करो, अपना मज़हब छोड़ दो, ठीक है, ऐसा नहीं करेगी। और ना ही कोई स्टेट रहेगा, स्टेट उसे इन्फोर्स करेगा कि कोई पर्टिकुलर रिलीजन का स्टेट हो कि छत्तीसगढ़ में, जैसे कि गुजरात में ये हैं, गुजरात में ये वाले मज़हब के लोग होंगे और यहाँ पर, अ, यूपी में ये वाले मज़हब के लोग होंगे, मतलब ऐसा कोई ऐसा कोई स्टेट जो है इन्फोर्स नहीं करेगा कोई particular religion. On the another hand, दूसरे हाथ पर अगर देखा जाए, it is important that a few members of the same religious community do not dominate other. और ये भी होना चाहिए कि एक ही रिलीजन के, एक ही मज़हब के लोग आपस में एक दूसरे पर डोमिनेट ना करें, एक दूसरे को ना दबाएं। कि जैसे हिंदू सोसाइटी में पहले हो रहा था, जो कास्ट सिस्टम के बेस पर जो दलित कास्ट थे, जो शेड्यूल ट्राइब थे, शेड्यूल कास्ट थे, उन्हें दबाया जाता था, बहुत ज़्यादा उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन होता था। तो वही कह रहे हैं ये सारी चीज़ें भी नहीं होना चाहिए एक ही रिलीजन के अंदर। State does not take any, does not take away religious freedom of individuals. ठीक है, जो स्टेट है वो किसी भी इंसान की, किसी भी इंडिविजुअल की उसकी रिलीजियस फ्रीडम नहीं छीनता, उसकी आज़ादी, मज़हब की आज़ादी नहीं छीनता है। In India constitution uses a strategy by which it keeps distance from religion. और जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो कौन सी ये स्ट्रेटेजी यूज़ करता है इंडिया के अंदर, इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है जिसकी वजह से जो कि keep distance from religion by which it keep distance from religion. जो इंडिया के अंदर कॉन्स्टिट्यूशंस है वो स्ट्रेटजी इसीलिए मेंटेन करके रखता है, यही स्ट्रेटजी है हमारी सेकुलरिज्म की कि सेकुलरिज्म फॉलो करना है सबको, जिसकी वजह से डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन्स में आपस में डिस्टेंस मेंटेन रहेगा, मतलब ना ही कोई उसमें स्टेट आपस उसमें जो है, अ, इंटरफेयर करेगा, ठीक है, और ना ही कोई dominant group major majority group उस माइनॉरिटी ग्रुप को दबाएगा। The India state work in various ways to prevent the above domination. जो इंडिया के स्टेट्स हैं वो अलग-अलग तरीक़ों से काम करते हैं to prevent the above dominations, ये जो सारे डोमिनेशंस हैं इन सबको प्रिवेंट करने के लिए। And follow different strategies to promote secularism in India, और अलग-अलग स्ट्रेटजीज़ को फॉलो करता है किस लिए, कि स्ट्रेटजीज फॉलो करता है किस लिए कि सेकुलरिज्म प्रमोट हो जाए इंडिया के अंदर, लागू हो जाए या उसे लागू करने के लिए या उसे चलाए, चलाए रहने के लिए। Some of them are discuss below, अब कुछ उसकी नीचे डिस्कस किए गए हैं। पहला क्या है, distancing the state from religion. State और रिलीजन को डिस्टेंस करके रखना, मतलब उसे इंटरमिक्स नहीं होने देना, उसके बीच में डिस्टेंस मेंटेन करके रखना। No religious group rules in India, मतलब कोई भी रिलीजियस ग्रुप इंडिया के अंदर रूल नहीं करा, कोई रूल नहीं करा, ठीक है। Also the government is not influence by any religious group in India, और ना ही ऐसा है कि जो इंडिया की गवर्नमेंट है वो किसी एक इंडिविजुअल रिलीजियस ग्रुप से इन्फ्लुएंस हो या उनके ज़रिए ही बनाई गई हो या सिर्फ उन्हीं रिलीजन वालों को ही, अ, उनके हक देती हो, किसी और को ना देती हो, ठीक है। Government places like court, police stations, government offices and schools are not allowed to display picture और सिंबल्स ऑफ एनी रिलीजन। और ये जो गवर्नमेंट प्लेसेस हैं जैसे कि स्कूल, कोर्ट और ये गवर्नमेंट ऑफिसेज, ये सारी जो चीज़ें दी हैं आपको, जगह के नाम भी दिए हैं, इसमें ये इजाज़त नहीं है कि अपनी कोई क्या, अपनी कोई रिलीजियस पिक्चर या सिंबल या फ़ोटो लगाएँ, ठीक है। They are not, they are not supposed to promote any religion. किसी एक रिलीजन को प्रमोट करने के लिए कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं करना है। हाँ मानते हैं आप मुस्लिम हैं, आप हिंदू हैं, तो हाँ सबको पता है, ठीक है। अब आप पुलिस स्टेशन में, अ, एसीपी बन गए तो ये नहीं कि आप जाके वहाँ पर मूर्ति रख दें या आप जाके वहाँ पर कोई जो है, अ, कुरान की या दुआ की वो कुछ लगा दें, ठीक है। मतलब अपने उसको प्रमोट नहीं करना है अपने मज़हब को, ठीक है। सब वहाँ पर डिफरेंट कास्ट के डिफरेंट रिलीजन्स के लोग हैं, तो सबको, अ, सबको मानकर, सबको इस, बराबर मानकर हमें अपने आप को वहाँ पर मेजोरिटी नहीं शो करना है। India is a country of many religions and cultures. India जो है वो बहुत डिफरेंट रिलीजन और कल्चर्स की कंट्री है। There are numerous festivals specially in the Hindu religion. और यहाँ पर अलग-अलग फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं। ज़्यादातर अगर देखा जाए तो हिंदू रिलीजन्स में बहुत ज़्यादा अलग-अलग तरीके के तरीके के क्या हैं फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं। Which are celebrated with much fanfare, और वो बहुत ज़्यादा मज़े से फॉलो किए, क्या किए जाते हैं, सेलिब्रेट किए जाते हैं। हाउएवर अ गवर्नमेंट स्कूल और ऑफिस, और यहाँ तक के जो गवर्नमेंट स्कूल और ऑफिसेस हैं, गवर्नमेंट ऑफिसेस हैं, उसमें क्या होता है, Is not allowed to celebrate any religious festival. उसके अंदर ये इजाज़त नहीं है कि अपने कोई मज़हब वाले फेस्टिवल त्यौहार मनाए जाएं, ठीक है। There is permission to celebrate secular national festival. खाली इन जगहों पर कौन सी फेस्टिवल्स मनाने के लिए कहा गया है, किसकी इजाज़त है? खाली खाली सेकुलर नेशनल फेस्टिवल की परमिशन दी गई है सेलिब्रेट करने के लिए, जैसे कि इंडिपेंडेंस डे, रिपब्लिक डे और डिफरेंट डिफरेंट जितने भी नेशनल फेस्टिवल्स होते हैं। On the other hand private institutions are allowed to celebrate festival of their choice. और अगर प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो उन्हें इजाज़त है कि वो अपनी चॉइस के कोई भी फेस्टिवल सेलिब्रेट कर सकते हैं, मगर डिस्क्रिमिनेशन वहाँ पर भी नहीं होना है। Non interference in religious affair, interference कहते हैं दखल अंदाजी करना। नॉन इंटरफेरेंस करना मतलब उसके अंदर दखल अंदाजी ना करना, रिलीजियस अफेयर्स के अंदर फालतू की दखल अंदाजी नहीं करना। जैसे the government follows a policy of non interference in religious matter. Government ने क्या फॉलो की है, एक पॉलिसी फॉलो की है कि non interference in religious matter, religious जो मैटर हैं, जो मजहबी मामले हैं, जो मैटर हैं, उनके बीच में हमें दखल अंदाजी नहीं करनी है। Although there are some exceptions, यहाँ तक कि कुछ एक्सेप्शंस हैं, जैसे कि by choosing not to interference interfere in the religion the state respects the religious sentiments of people. और by choosing not to interfere, अब ये नॉट टू इंटरफेयर को क्यों चूज़ किया है इन द रिलीजन, मजहब में, क्यों कि the state respect the religious sentiments of the people, क्योंकि जो स्टेट है वो हर इंसान के रिलीजियस सेंटीमेंट को की इज्जत करता है, रिस्पेक्ट करता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्या है हमारा, let us take an example which shows non interference of the state in religion. अब कुछ नॉन इंटरफेरेंस, इंटरफेरेंस की एग्जाम्पल देते हैं, जैसे कि अब रिली-, अ, किसके मस-, मामले में, रिलीजियस अफेयर के मामले में। Wearing a helmet when riding a two wheeler is mandatory. हमें पता है जब हम दो व्हीलर यानी बाइक चलाते हैं, टू व्हीलर जब चलाते हैं तो हमें हेलमेट पहनना मैंडेटरी है, ज़रूरी है। If a person is found fridge, riding a two wheeler without wearing a helmet he would be suitably penalised for that. और अगर कोई इंसान दो व्हीलर टू व्हीलर चला रहा है, bike, motorcycle, car, sorry, अ, अ, स्कूटर, स्कूटी जो भी चला रहा है, अगर वो बिना हेलमेट के दिखता है तो उसे पेनल्टी लगती है, चार्ज लगता है, उसे क्या मिलती है, सज़ा मिलती है। Sikhs were pag-, Sikhs wear pagri on their head and thus wearing helmet is not possible for them. और जो सिख्स होते हैं, सिख जो होते हैं, जो सिख मज़हब के होते हैं, वो लोग क्या करते हैं, पगड़ी पहन कर रखते हैं अपने सर पर, या जिसे हम टर्बन भी कहते हैं। तो इसकी वजह से वो उनके लिए पॉसिबल नहीं है, आसान नहीं है, मतलब वो क्या नहीं कर सकते, हेलमेट नहीं पहन सकते। तो इसके लिए उससे उन्हें फोर्स भी नहीं किया जाता। क्यों? क्योंकि जो उनकी पगड़ी है वो रिलीजियस है, उनके मज़हब में पहनी जाती है, तो रिलीजियस बिलीफ के ऊपर है इनके, इस वजह से कोई इसमें इंटरफेयर नहीं करता, इसीलिए कहा गया नॉन इंटरफेरेंस। ये नॉन इंटरफेरेंस की एग्जाम्पल है। To respect the religious sentiment of the Sikhs, the government has made exception to this rule of wearing helmet for them.
और जो हेलमेट पहनने का रूल है वो एक्सेप्शन इनके लिए कर दिया गया है कि तो आप चाहें तो पहन लें, नहीं चाहें तो नहीं पहन सकते, आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। क्यों? क्योंकि है वो पगड़ी पहन कर रखते हैं, उसके ऊपर हेलमेट पहनना आसान नहीं है। A Sikh is free to ride a two wheeler without wearing a helmet. और जो सिख हैं उन्हें इजाज़त है, इजाज़त है इस चीज़ की कि वो टू व्हीलर को बिना हेलमेट के पहन के चला सकते हैं, ठीक है, बिना हेलमेट पहने चला सकते हैं। Similarly carrying a weapon is prohibited in most of the public places. Public places पे वेपन्स को, हथियार को लेकर चलना प्रोहिबिटेड है, मतलब मना है, सख्त मना है। But Sikhs are allowed to carry the kirpan, मगर जो सिख होते हैं वो उन्हें इजाज़त है कि किरपान लेकर चल सकते हैं। खंजर टाइप का, चाकू टाइप का होता है उनका। क्यों लेकर चलते हैं? क्योंकि ये इनके मज़हब में रखा जाता है, इनके रिलीजन में चाकू रख कर चलते हैं, वो किरपान रख कर चलते हैं, इसलिए इसे मना नहीं किया गया इन्हें। This is also an example of non interference of the state in religious affair. और ये भी क्या हो गई हमारी non interference of state in a religious affair. तो स्टेट का जो रिलीजियस अफेयर के अंदर दखल अंदाजी ना दे, तो ये भी इसकी एक एग्जाम्पल हो गई, क्योंकि वो क्या लेकर चल रहे हैं, कृपान लेके चल रहे हैं, हेलमेट नहीं पहन रहे हैं, मगर उन्हें नहीं कहा जा रहा क्योंकि वो उनके रिलीजियस बिलीफ हैं, ठीक है। ऐसे नॉर्मली अगर आदमी कोई गन लेके या चाकू लेकर चलेगा तो उसे जो है उसकी पेनल्टी लगेगी और उसे फ़ाइन भी लगेगा और उसे पनिशमेंट भी मिलेगी, ठीक है, उसे सज़ा होगी। क्यों? क्योंकि अलाउ नहीं है पब्लिक प्लेस में ऐसे हथियार लेकर चलना, ठीक है, कोई भी वेपन लेके चलना। Intervention in religious affair, intervention in religious affair में क्या है अब यहाँ पर, तो इंटरवेंशन का मतलब होता है बीच बचाव करना, ठीक है, टोकना या रोकना टोकना, मतलब बीच में मतलब एक तरह से यही देखा जाए तो बीच में बीच बचाव करना, ठीक है, या टोकना। In certain cases cases the government protect the principles of secularism by interfering in religious affair. कुछ केसेस में रिलीजियस अफेयर्स के केसेस में भी गवर्नमेंट जो है प्रोटेक्ट करती है principle of secularism by interfering in religious affair. Religious affairs के अंदर भी घुसकर, क्योंकि अभी यहाँ पर हमने कहा कि रिलीजियस अफेयर्स में इंटरफेयर नहीं करेगी, मगर कुछ जगह इंटरफेयर करना पड़ता है, और किस लिए कि अपने सेकुलर, सेकुलरिज्म को क्या करें, प्रिंसिपल ऑफ सेकुलरिज्म को प्रोटेक्ट करने के लिए the government protect the principle of secularism by interfering the religious affair. कुछ रिलीजियस अफेयर्स में एंटर करके क्या करते हैं, इंटरफेयर करके प्रोटेक्ट करते हैं सेकुलरिज्म के प्रिंसिपल को। फॉर एग्जाम्पल अनटचेबिलिटी, जैसे कि अब अनटचेबिलिटी है, was a major problem in India during pre independence. Pre independence मतलब आज़ादी से पहले की बात है ये, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी और अब भी कहीं जगह पाई जाती है। जो बिल्कुल जो गंवार लोग हैं जिन्हें बिल्कुल एजुकेशन नहीं है, यहाँ तक कि कुछ अगर एजुकेटेड भी होते, मतलब ये रूरल एरियाज़ में जो बहुत पुराने पिछड़े एरियाज़ हैं वहाँ पर आगे कहीं कहीं दिख जाती हैं, क्योंकि उन अभी भी बिलीव करते हैं कि नीची जाति का है, इसे छू लेगा तो हमारा, या हमें टोक देगा या हमें पीछे से बुला देगा तो हमारा काम ख़राब हो जाएगा। ये सारी चीज़ें क्या हैं, अब भी बेकार की चीज़ें हैं और ये कुछ जगहों पर अब भी लोग बाग बिलीव करते हैं, ठीक है।
तो इन सब चीज़ों को ख़त्म करने के लिए, जैसे कि ये अनटचेबिलिटी के एग्जाम्पल दिए, was a major problem India during pre independence. ये इंडिपेंडेंस से पहले की, आज़ादी से पहले की बात है, बहुत बड़ी मुश्किल थी हमारे इंडिया के लिए। This was an example of upper caste domination of the lower caste among Hindus. और ये हिंदूज़ के अंदर थी, जो ऊँची जाति के लोग थे वो नीची जाति के लोग पर डोमिनेट कर रहे थे, उन्हें दबा रहे थे, मतलब उन पर हुकू-, एक तरह से, आ, ये कह लिए हुकूमत, या हुकूमत नहीं कहेंगे तो अपना रौब जता रहे थे, ठीक है। अब ये कह लिए अपनी अकड़ जताना, मतलब पैसे का, या जैसे कि जो, अ, जो अमीर लोग हैं, जो ठाकुर हैं, जैसे पहले, अ, दिखाते हैं मूवीज़ में भी, जैसे दिखाया जाता है जो ऊँची जाति के लोग हैं उन्हें छोटी जाति से वो टैक्स क-, चुका रहे हैं, ठीक है। तो ये डोमिनेट ग्रुप होते थे मेजोरिटी के, जो उन्हें अच्छी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड होती थी कि इस कुएँ का पानी नहीं पी सकते, वो जो साफ़ कुआँ है उससे डोमिनेट ग्रुप पिएगा, माइनॉरिटी ग्रुप कहीं से भी जाके पिए, ठीक है, उसे ये खाना अलाउ नहीं है, वो मंदिर में आके पूजा नहीं कर सकता। ये सारी चीज़ें हिंदू सोसाइटी में थी पहले। The government intervened by banning untouchability of any form. और गवर्नमेंट ने क्या किया, इसे रोका। कैसे? अनटचेबिलिटी को बैन करके, कोई सी भी तरह की अनटचेबिलिटी है उसे बैन कर दिया। It was also necessary to improve the condition of lower caste people so that people from all caste should come in the same level. और गवर्नमेंट ने क्या किया, इसे बैन किया। और इस ये भी ज़रूरी था कि जो उनकी कंडीशन है, अब ह-, चलो ये तो बैन हो गया कि जो लोअर कास्ट के लोग हैं उनकी बेइज्जती नहीं करी जाएगी, उन्हें बराबर का हक दिया जाएगा, मगर वो गरीब हैं तभी तो उनकी बेइज्जती हो रही थी, तो वो गरीब से अमीर कैसे बने? तो उन्हें कुछ अपॉर्चुनिटीज़, कुछ ऐसी उन्हें, या ये कहिए उन्हें कुछ, आ, डिफरेंट थोड़ा या ज़्यादा उनसे जो है अपॉर्चुनिटीज़ दी गई, कुछ क्राइटेरिया या कोटा उन्हें अप्लाई किया गया जिससे वो अपनी हालत सुधार सकें। किसे दिया गया? Impro-, to improve the condition of lower caste. किसे? कि अपनी लोअर कास्ट की जो कंडीशन है उसे इम्प्रूव करने के लिए। People so that people from all caste should come in the same level, कि वो जो सारे कास्ट के सारे अलग मज़हब के लोग हैं वो एक ही लेवल पे आ जाएं। The government gave special status to people from lower caste so that their lot could be improve. और इसीलिए गवर्नमेंट ने स्पेशल स्टेटस भी दिया उन लोगों को जो लोअर कास्ट के लोग हैं कि वो अपना स्टेटस मेंटेन कर लें और इम्प्रूव कर लें। To ensure that laws relating to inheritance rights are respected, the state can intervene in laws of religion. और ये चेक करने के लिए जो हमारे राइट हैं, हमारे जो रिस्पेक्टेड हैं, राइट्स आर रिस्पेक्टेड, कि हमारे जो इनहेरिटेंस मतलब लॉज रिलेटिंग टू इनहेरिटेंस, अगर हम इनहेरिटेंस के हिसाब से जो उससे रिलेटेड लॉज हैं अगर वो क्या हो रहे हैं, सही से फॉलो नहीं हो रहे हैं, तो उसके लिए मज़हब के बीच बचाव करने में मज़हब के अंदर भी इंटरफेयर कर सकता है कौन?
The state can intervene in the laws of religion. तो मज़हब के अंदर स्टेट जो है इंटरवीन कर सकता है, टोक, टोक कर सकता है, टोक सकता है, बीच बचाव कर सकता है, मतलब बता सकता है, उसमें जो कॉन्फ्लिक्ट चल रही है आपस में उसे ख़त्म कर सकता है। तो यही है, जैसे वहाँ पर था नॉन इंटरफेरेंस, तो यहाँ पर इंटरफेरेंस की भी बात कर दी कि वो दखल अंदाजी भी दे सकता है, अगर कहीं गलत लग रहा है तो दखल अंदाजी करेगा स्टेट, ठीक है। Sometimes the government also intervene by providing assistance to certain communities, और कुछ कम्युनिटीज़ को असिस्टेंस दिए जाते हैं कि, अ, देखने के लिए इसी चीज़ों को। The religious communities are free to set up special school such as madrasa, और जैसे कि रिलीजियस कम्युनिटी हैं उन्हें इस चीज़ की इजाज़त है कि अपने वो रिलीजियस स्पेशल स्कूल्स बना सकते हैं, जैसे कि हमारा मुस्लिम्स में होता है मदरसा, इस तरह का, ठीक है। Such community based educational institution are also provided government grant, और इन सब जो कम्युनिटी बेस्ड जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है इन्हें भी प्रोवाइड है, इन्हें भी ये इजाज़त मिली हुई है, गवर्नमेंट की इजाज़त दे दी गई है। Secularism in the USA, USA में सेकुलरिज्म की क्या है? In India the state intervene is based on the ideals laid out in the constitution, but other countries is not at the same. और इंडिया के अंदर जैसे सेकुलरिज्म को फॉलो किया जाता है, इंटरवीन का मतलब जो है, इंटरवेंशन जो है हमारा इंडिया के अंदर वो अलग है, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से है। जो आइडियल्स जो कि कॉन्स्टिट्यूशन में दिए हैं उसे फॉलो, उसे मद्देनज़र रखते हुए हम ये सारी चीज़ें रखते फॉलो करते हैं। But other countries is not the same, अगर अलग अलग कंट्रीज़ में सेम नहीं है। For example in the USA state strictly separate its, uh, itself from religion and does not intervene in this in the religious affair. और जो रिली-, जो यूएसए की बात करें तो वहाँ पर स्ट्रिक्टली सख्ती से रिलीजन और स्टेट को इंटर क्या कर रखा है, अलग कर रखा है, सेपरेट कर रखा है। The first amendment of the constitution prohibits legislature from making laws. जो पहला अमेंडमेंट है कॉन्स्टिट्यूशन का उसने प्रोहिबिट कर दिया लेजिस्लेचर को कि मेकिंग लॉज, कि वो कानून बनाए, किसमें, respecting the establishment of religions for the free exercise of religion, कि वो respecting the establishment of religion, कि किसी रिलीजन की एस्टेब्लिशमेंट की इज्जत के लिए, for the free exercise of religion, कि वो अपने रिलीजन की एक्सरसाइज जो भी वो करना चाह रहे हैं उसे कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए क्या कहा कि अमेंडमेंट ने, पहले अमेंडमेंट के कॉन्स्टिट्यूशन के पहले अमेंडमेंट ने क्या हुआ, ये प्रोहिबिट कर दिया गया, ठीक है, लेजिस्लेचर को फ्रॉम मेकिंग लॉज, कि वो लॉज बनाए। Legislature can not declare any religion an official religion, और जो लेजिस्लेचर है वो किसी एक मज़हब को अपना ऑफिशियल मज़हब नहीं बताएँगे, सारे मज़हब बराबर हैं, ऐसा नहीं है कि ऑफिशियल मज़हब बता दिया कि सिर्फ और सिर्फ यही मज़हब होगा। Likewise preference to one religion can not be given, और ऐसे ही किसी एक रिलीजन को प्रेफरेंस देना, उसकी इज्जत करना, उसे बढ़ाना, ये मना है, कैन नॉट बी गिवन, नहीं दिया जाएगा, किसी को प्रेफरेंस नहीं दिया जाएगा।
Here in, uh, is an extract of the speech of the day of inauguration ceremony of President Barack Obama on January 2009. ये कुछ एक्सटेंशन स्पीच से लिया गया है जो कि इनॉग्रेशन के समय, ठीक है, उद्घाटन के समय जब बराक ओबामा जनवरी 2009 में प्रेसिडेंट बने उस टाइम की बात है ये। What we do know is that our, our patchwork heritage is a strength not a weakness. जो हमारा पैचवर्क हेरिटेज है वो हमारी ताकत है, वो हमारी कमज़ोरी नहीं है, ठीक है। It was the first time a US president had acknowledge atheist and agnostic. Acknowledge मतलब बताना या उन्हें भी जाहिर करना, जैसे कि it was the first time of US president had acknowledge atheist and agnostic in an inauguration. ये पहली बार ऐसा हुआ था जो यूएस के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने एथीस्ट और एग्नोस्टिक को भी एक्नॉलेज किया इनॉग्रेशन में, इनॉग्रेशन स्पीच में। Note, in 2008 the American people elected for the first time a person of black origin. जो ब्लैक ओरिजिन के पहले ऐसे प्रेसिडेंट थे जिन्हें अमेरिका में 2008 में चूज़ किया गया, इलेक्ट किया गया। और ये कौन थे? Presidents Obama's father was a black Muslim. इनके अब्बा जो थे, उनके जो फादर थे वो कौन थे? ब्लैक मुस्लिम थे, मुस्लिम थे। And mother was a white Christian, और इनकी जो माँ थी वो कौन थी? वाइट क्रिश्चियन थी। Who is also not a religious person, जो भी एक रिलीजियस पर्सन नहीं थी। तो इसलिए ये बताया कि यहाँ पर भी ऐसे ही सेकुलरिज्म है, ठीक है। अब नेक्स्ट पार्ट है इसकी एक्सरसाइजेज हैं। तो एक्सरसाइजेज में आपको choose the correct option book में ही रहने देना है, स्टेट ट्रू और फॉल्स बुक में, fill in the blanks book में, खाली आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन हमें कॉपी में करना है, ठीक है। खाली आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन हमें कॉपी में करना है, बाकी सारी एक्सरसाइज बुक में करनी है। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे हम चूज द करेक्ट ऑप्शन से, ठीक है। पहला क्या है हमारा चूज द करेक्ट ऑप्शन में? First, court is, court in India do not promote. Court जो है इंडिया के अंदर वो किसे प्रमोट नहीं करता, तो वो ना ही रिलीजन को किसी प्रमोट करता है, ना ही किसी इनजस्टिस को प्रमोट करता है, ना ही इम्प्लीमेंट्स को प्रमोट करता है, वो किसी को प्रमोट नहीं करता है। किसे प्रमोट नहीं करता वो? ना ही इनजस्टिस को प्रमोट नहीं करता, तो इसे भी इनजस्टिस को मतलब अत्याचार को, ठीक है, इसे प्रमोट नहीं करता, इनजस्टिस को प्रमोट नहीं करता, रिलीजन को प्रमोट नहीं करता, इम्प्लीमेंटेशन को प्रमोट नहीं करता। वो अपने ऊपर है, हम बस वो सारे रिलीजन्स को उसके राइट और हक उसे दे रखे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? None of these. Secularism is neither a religion nor a fight was said by, ये किसने कहा था? इंदिरा गांधी ने कहा था। Which of these festival can be celebrated in government offices? Government offices में कौन सा फेस्टिवल मनाया जा सकता है? दिवाली, सरस्वती पूजा, दुर्गा पूजा या इंडिपेंडेंस डे? तो इंडिपेंडेंस डे हम मना सकते हैं, नेशनल फेस्टिवल है ये। People from which religion are allowed to ride a bike without wearing helmet? कौन से रिलीजन का, कौन से मजहब का आदमी है, वो इंसान है जिसे बिना हेलमेट के बाइक चलाना, चलाने की इजाज़त दी गई है? सिख मज़हब का, ठीक है। फिफ्थ क्या है हमारा? The government interferes in which of these religions matter to strengthen secularism, caste inequalities, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारा?
True false, straight true और false. Hindus is the official religion in the India? नहीं। क्या हिंदू ही ऑफिशियल रिलीजन है? नहीं, फॉल्स। सेकंड क्या है? Christianity is the official religion in the USA. False. Christianity नहीं है यूएसए के अंदर, डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन्स हैं यूएसए में भी। थर्ड क्या है हमारा? Sikhs are allowed to ride bike without wearing a helmet. Yes, उन्हें बिना हेलमेट पहने ही बाइक चलाने की इजाज़त दी गई है सिख को। There is complete separation of religion and state in the USA. USA के अंदर रिलीजन और स्टेट की कंप्लीट सेपरेशन है, true. Religious based educational institutions are not separated by the government of India, false. Supported मतलब जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो जो रिलीजियस बेस्ड एजुकेशन है, एजुकेशन है उसके जो इंस्टीट्यूट या स्कूल बने हुए हैं क्या उन्हें सपोर्ट नहीं करती? सपोर्ट करती है, मतलब वो किसी को सप्रेस नहीं करती, सबको इजाज़त दे रखी है कि आप अपने मज़हब से रिलेटेड आप अपना स्कूल जैसे मदरसा है मुस्लिम्स में वो खोल सकते हैं। Fill in the blanks with the help of given words. First क्या है? The right to practice a particular religion is an example of fundamental right. ठीक है, ये क्या हो गया? Fundamental right, F U N D A M A N M E N T L. Second क्या है? Caste inequality is a major problem in Hindu religion. यहाँ पर क्या आएगा? हिंदू। थर्ड क्या है? Community based educational institution are given government grants. Third fourth क्या है हमारा? A Sikh is allowed to carry a kirpan in a public place. फिर फिफ्थ क्या है? In USA the state and religion are separated. फिर आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन देखते हैं। What is secularism? Secularism क्या होता है? पेज नंबर 152। सिंपल सेकुलरिज्म की हमें यहाँ पर डेफिनेशन लिखनी है, पेज नंबर 152। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है? Secularism, answer number first D part का, यहाँ से पूरा यहाँ तक नेशंस तक। ठीक है, ये हो गई हमारी सेकुलरिज्म की definition. Next answer number first ये डी का हो गया। ठीक है, next question, what are the goals of secularism in India? India के अंदर सेकुलरिज्म के गोल्स क्या हैं, मकसद क्या है, उसका मकसद क्या है इंडिया के अंदर सेकुलरिज्म लाने का? Page number 153। Secularism in India, answer number 2 और आंसर नंबर 3, ये दोनों ही किसका है? दोनों ही है। पहला हमारे यहाँ पर क्या क्वेश्चन है? What is, what are the goals of secularism in India? India में सेकुलरिज्म लाने का गोल्स क्या है, मकसद क्या है? तो ये हमारा हो गया आंसर नंबर 2, ठीक है, डी का। Secularism is not an outside concept plan in India but it has, but has its dominant related to India. फिर यहाँ पर पूरा ये दिया हुआ है इसके बारे में, तो ये क्या हो गया आंसर नंबर 2 डी का। ठीक है, फिर क्या है?
आंसर नंबर थ्री देखना है, यानी question number three, what is the need of secularism. Secularism के नीड क्या है, ज़रूरत क्या पड़ी। तो यहाँ पर देखा जाए अगर सेकुलरिज्म की ज़रूरत क्या है, what is the need of secularism, तो यहाँ पर भी वही बात है, सेकुलरिज्म इज नॉट इन, इसकी ज़रूरत क्या है, तो इंपॉर्टेंस में आ गया ये पूरा, ठीक है। तो यहाँ से हम देख लेते हैं सेकुलरिज्म के नीड में। Secularism facilitate the smooth functioning of democracy. Sorry, यहाँ पर हमने एक मिस्टेक कर दी, ये हमारा आंसर नंबर थ्री है डी का, ठीक है। तो आप इस पर आंसर नंबर थ्री पर कर लिए। और ये हमारा जो आंसर क्वेश्चन नंबर टू है, what, uh, what are the goals of secularism in the India, India के अंदर सेकुलरिज्म लाने का मकसद क्या था, तो पेज नंबर 152 पे है ये, ठीक है, 152 पे है ये, पेज नंबर 152 क्वेश्चन नंबर टू डी पार्ट का। यहाँ से है secularism facilitate the smooth functioning of democracy, democracy involve creating census on इतना, it has also about protecting the basic right of every citizen, secularism help in maintaining attaining these objective of democracy, ठीक है। फिर ये लिखेंगे और खाली इसकी ये लिख देंगे हेडिंग, खाली हेडिंग, ठीक है, protecting against tyranny of majority, और ये लिख देंगे, खाली हेडिंग लिखना है इसमें, ठीक है। ये हो गया हमारा आंसर नंबर टू डी का, वो हमने पहले गलत लगा दिया था, वो थ्री का था हमारा आंसर नंबर टू डी का। यहाँ से हमारा पहले यहाँ से यहाँ तक लिखेंगे, उसके बाद खाली हेडिंग लिखनी है, खाली हेडिंग, खाली हेडिंग, खाली ये ग्रीन वाला, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा क्या है, what is the need of secularism, secularism की जरूरत क्यों पड़ी, पेज नंबर 153। अब ये वाला है सेकुलरिज्म का आंसर नंबर थ्री, ठीक है, आंसर नंबर थ्री डी का ये वाला है, यहाँ से सेकुलरिज्म से यहाँ तक, आंसर नंबर थ्री डी पार्ट का। फिर next question, what do you understand by freedom of interpretations of religious tenets. अब रिलीजियस टेनेट्स वाला आप ओपन करिए, पेज नंबर 152, freedom to interpret religious tenet, even से लेकर, शुरू से लेकर, इवन से, even in a particular religion से लेकर next page basic human right तक आंसर नंबर फोर डी का, बेसिक ह्यूमन राइट तक आंसर नंबर फोर डी का, बेसिक ह्यूमन राइट तक आंसर नंबर फोर डी का। कहाँ से, स्टार्टिंग से, रिलीजियस टेनेट से, freedom to interpret religious tenet से, इवन से लेकर हमारा आंसर नंबर यहाँ पर क्या है फोर डी का, यहाँ से स्टार्ट होगा, नेक्स्ट पेज यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, एक्सरसाइज नेक्स्ट है हमारी, इसमें हम फर्स्ट कट कर दिया है हमारा, थर्ड कट है और फोर्थ कट है। ये बहुत ही बड़े हैं और ये क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, तो हमने इन्हें पहले भी करा चुके हैं क्वेश्चन, जैसे how is secularism in India different from secularism in USA, ये बहुत बड़ा आंसर है। क्वेश्चन नंबर टू क्या है, what is the importance of secularism in India, ये भी रिपीट हो रहा है मगर ये इंपॉर्टेंस क्वेश्चन है इसलिए हमने ये करा दिया। पेज नंबर 153 पे same question answer number two E part का, पेज नंबर 153 आंसर नंबर टू ई पार्ट का, यही आंसर है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। ये क्या हो गया आंसर नंबर टू ई पार्ट का।
और ये वाला जो हमने यहाँ लगा रखा है answer number two, India state work as various, ये नहीं है इसका आंसर। हमने टू का हमने ऑलरेडी कंप्लीट करा दिया है आपको पीछे, ठीक है। तो सारे आंसर आप देख लिए एक बार। ये आंसर नंबर थ्री डी का भी है और आंसर नंबर टू ई का भी है। ये है हमारा आंसर नंबर टू ई का, टू डी का। फिर यहाँ से है आंसर नंबर फोर डी का, ठीक है, यहाँ इवन से लेकर यहाँ तक, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन मैं आपको इसीलिए रिवाइज करा रहा हूँ, कुछ गलती ना हो। तो सेकुलरिज्म वाला क्वेश्चन है आंसर नंबर वन डी का, यहाँ से यहाँ तक। ये सारे क्वेश्चन हमारे यहाँ कंप्लीट हो गए, ठीक है। तो यहाँ पर आपके ये answer the following questions complete हो गए और ये हमारा पी ए फर्स्ट का यहाँ पर इसका सिलेबस भी कंप्लीट हो गया। तो यहाँ लिख लिए P A first course completed, ठीक है, यहाँ पर लिख दिए P A first course completed, यहाँ पर आप मेंशन कर दिए। सो, यहाँ पर ये एक्सरसाइज आप कॉपी में कर लीजिएगा, खाली आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन आपको कॉपी में करने हैं, बाकी सारे एक्सरसाइजेज आपको बुक में ही रहने देनी है, खाली डी और ई करनी है, जिसमें से हमने खाली दो क्वेश्चन इसमें क्वेश्चन नंबर टू कराया, बाकी कट करा दिए। सो थैंक यू स्टूडेंट्स, अब हमारा यहाँ पर चैप्टर कंप्लीट हो गया। अस्सलाम वालेकुम।